CTC यानि cost to company इसमें और जो आपके हाथ में salary आती है जो in hand salary हम कहते हैं जो bank में credit होती है उस salary में क्या difference होता है मतलब CTC versus gross या gross versus net इसको आप कुछ भी कह सकते हैं तो इसी बाद में आज की वीडियो में जानेगे नमस्कार मेरा नाम है Amit Dhoniel और आप देख रहे हैं Arm Investor जो salary आपको company बताती है कि यह आपकी CTC है मानले जी company आपको बताती है कि 50,000 रुपए की आपकी CTC है इसका मतलब यह बिलकुल भी नहीं है कि 50,000 रुपए आपके account में credit होने वाले है कुछ लोग जो नही नहीं नौकरी में लगते हैं उनको लगता है कि जो उनको CTC बताई हुई है उसको वो डिवाइड करते हैं अपने 12 महीने से और एक महीने का वो amount निकालके देख लेते हैं कि इतना मारा परमत मेरे account में इतना credit होगी लेकिन ये सत्य नहीं होते हैं CTC मतलब cost to company कंपनी को जो cost पड़ रही है आपके उपर वो कहलाती है CTC और जो आपको in hand मिलेगी वो होगी आपकी net salary CTC के अंदर सबसे पहला आता आपका PF दूसरा अलग अलग बहुत सारे components होते हैं जैसे allowances हो गया, HR हो गया, medical हो गया, health insurance या life insurance हो गया, आपके bills हो गये, phone के, internet के, newspaper के, telephone के, electricity के, आपके पहनने के कपड़े हो गये, ये अलग अलग तरीके से allowance देती है तो इन सब में से जैसे कि PF आपका पहले से कट के आता है, दूसरा health insurance अगर company दे रही है, तो कुछ company उसको अपने end पे रपती है और कुछ company आपके CTC में उसको include कर देती है, अगर company आपको training provide कर आ रही है, तो कुछ companies आपकी training का cost भी है, आप ही के CTC में डाल देती है, तो आप basically मोटा मोटा समझ आपका HRA, PF, other allowances, यह सब कुछ include होता है, और net salary वो आती है, जो in deduction के बाद, माल यह आपके deduction होंगा PF, पहले क्या होता है कि मुंबई की company होती थी, तो उसमें professional tax भी एक कटता था, 200 रूपे, हर महीने, लेकिन आजकल तो नहीं कट रहा है, ऐसा मैं देख रहा हूं, तो gross salary मे इसे, PF को deduction होने के बाद, या कुछ other deduction company करती है, उन सब को deduct करने के बाद, जो आपके net salary, आपके take home salary, जो आपके हाथ में आएगी, वो होती है, आपकी net salary, तो यही difference है, CTC और net salary में, ज्यादा लंबा वीडियो बना के कोई फायदा नहीं है, काम की बात सिर्फ इतनी है, चाह कई छोड़क चाह नहीं है, बात सिर्फ झा में, वो है।